जय यीशु की। मैं हूं प्रियंका डामोर और आप देख रहे हैं Radio Veritas Asia की Hindi Service. कलीसियाई समाचार में आप सभी का स्वागत है। कलीसियाई समाचारों में प्रमुख है, संत पिता फ्रांसिस ने वेटिकन के मीडिया कर्मियों की वेतन में की कटौती। यरूशलेम के आर्चबिशप ने लोगों से गाजा की मदद की अपील की। म्यांमार गिरजाघर पर सैन्य हमले की कार्डिनल बोने की निंदा। चीन ने वेटिकन द्वारा नियुक्त बिशप पुरोहितों सेमिनेरियंस को गिरफ्तार किया। वियतनाम के छात्र कोविड 19 के अंत के लिए ऑनलाइन प्रार्थना करेंगे। नए बांग्लादेशी आर्चबिशप ने प्रार्थना और सहयोग की अपील की। म्यांमार से भागे शरणार्थियों ने भारत में शरण ली। बुजुर्ग भारतीय नन गरीबों को खाना खिलाने के लिए जोखिम उठा रही है। Saint John's National Academy of Health Science ने दो घंटे का वेबिनार आयोजित किया। दक्षिण एशिया में 120 युवक ने सेल्सियन बनने का लिया संकल्प। जयपुर स्थित जेजुइट्स ने कोरोना केयर सेंटर की शुरुआत की। अब जानते हैं समाचार विस्तार से। संत पिता फ्रांसिस ने वेटिकन के मीडिया कर्मियों की वेतन में की कटौती। संत पिता फ्रांसिस ने वेटिकन के अपने मीडिया कर्मचारियों से कहा, आपकी खबरों को कितने लोग पढ़ते हैं? पॉप ने ये सवाल तब उठाए जब उन्होंने 24 मई को वेटिकन Radio की 90वीं वर्षगांठ और वेटिकन के समाचार पत्र लो ऑस वेर्तेरो रोमानो की 160वीं वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए संचार विभाग का दौरा किया। इस साल एक बड़ी पेंशन फंडिंग की कमी और अनुमानित 50 मिलियन यूरो की कमी हुई है, जिसके तहत संत पिता फ्रांसिस ने वरिष्ठ वेटिकन कर्मचारियों की वेतन में 3% से 10% की कटौती का आदेश दिया है और दो साल के लिए वरिष्ठता बोनस रोक दिया है। यरूशलेम के आर्चबिशप ने लोगों से गाजा की मदद की अपील की। यरूशलेम के लैटिन कुलपति आर्चबिशप पियर बैप्टिस्टा पिज़ाबला ने अनुरोध किया कि 30 मई को धर्मप्रांत के सभी पैरिशों से सामूहिक संग्रह पूरी तरह से गाजा के पवित्र परिवार परिवेश को दान कर दिया जाए, जो कि इजराइल से हवाई हमलों के बाद एकजुटता का संकेत है।
आर्च बिशप पिज़ाबला ने उल्लेख किया कि घातक झड़पों और बम विस्फोटों के बाद गाजा में स्थिति खराब हो गई थी। निवासी भी कोविड 19 से जूझ रहे हैं, जो क्षेत्र में फैल रहा है। उन्होंने कहा, मैं आपसे गाजा में हमारे ईसाई विश्वासियों की पीड़ा को कम करने के लिए अपने कुछ संसाधनों का साझा करने के लिए कहता हूँ। म्यांमार गिरजाघर पर सैन्य हमले की कार्डिनल बो ने की निंदा। म्यांमार की सेना ने सोमवार को पूर्वी म्यांमार में एक कैथोलिक गिरजाघर पर गोले दागे, जिसमें चार कैथोलिकों की मौत हो गई। यांगून के महाधर्माध्यक्ष कार्डिनल चार्ल्स माउंग बो ने बताया कि सैन्य हमले के पीड़ितों और घायलों के प्रति वे अपनी आत्मीयता और पीड़ा व्यक्त करते हैं। उन्होंने कहा, जो खून बहाया गया है वह किसी दुश्मन का खून नहीं है। जो लोग मारे गए हैं और घायल हुए हैं वे इस देश के नागरिक थे, वे सशस्त्र नहीं थे। वे अपने परिवारों की रक्षा के लिए गिरजाघर के अंदर थे। चीन ने वेटिकन द्वारा नियुक्त बिशप पुरोहितों सेमिनेरियंस को गिरफ्तार किया। उत्तर चीन के अधिकारियों ने वेटिकन द्वारा नियुक्त कैथोलिक बिशप, उसके सात पुरोहितों और एक अनिर्दिष्ट संख्या में सेमिनेरियंस को गिरफ्तार किया है, जिसके कम्युनिस्ट देश में भूमिगत कैथोलिक चर्च पर नए सिरे से कार्रवाई के हिस्से के रूप में देखा जाता है। धार्मिक मामलों पर देश के दमनकारी नए नियमों का कथित रूप से उल्लंघन करने के आरोप में पुरोहितों और सेमिनेरियंस को हिरासत में लेने के एक दिन बाद पुलिस ने 21 मई को हेनान प्रांत के शिंजियांग धर्म प्रांत के तिरसठ वर्षीय बिशप जोसेफ झांग वीजू को गिरफ्तार किया। वियतनाम के छात्र कोविड 19 के अंत के लिए ऑनलाइन प्रार्थना करेंगे। वियतनाम भर में कैथोलिक छात्रों ने कोरोना वायरस प्रकोप पर काबू पाने में अपने विश्वास को मजबूत करने के लिए ऑनलाइन सप्ताह प्रार्थना में भाग लेने की योजना बनाई है। हनोई स्थित कैथोलिक छात्रों के संघ के प्रभारी father Peter Pham Van Tuan ने कहा कि एक नई कोविड 19 लहर ने देश और दुनिया भर के सभी लोगों के जीवन को बुरी तरह प्रभावित किया है। हम ईसाई हमेशा मानते हैं कि यीशु के जुनून और पुनरुत्थान के माध्यम से हमारे कष्टों को जानते हैं, इसलिए निश्चित रूप से ईश्वर हमें कभी नहीं छोड़ेंगे। नए बांग्लादेशी आर्चबिशप ने प्रार्थना और सहयोग की अपील की। बांग्लादेश के चटगांव आर्चडायसिस के नए आर्चबिशप ने पुरोहितों, धार्मिक और आम लोगों से उनके लिए प्रार्थना करने और सहयोग करने का आग्रह किया है, क्योंकि वे स्थानीय चर्च के भाईचारे, विश्वास निर्माण और विकास पर ध्यान केंद्रित करने की योजना बना रहे हैं। आर्चबिशप लॉरेंस सुब्रोतो होवेल्डर ने कहा, मुझे पवित्रीकरण, विश्वास को बढ़ावा देने और मार्गदर्शन के कार्यों के माध्यम से ईश्वर के लोगों की सेवा करने के लिए बुलाया गया है।
म्यांमार से भागे शरणार्थियों ने भारत में शरण ली। म्यांमार के हजारों लोग, जिनमें से अधिकांश ख्रिस्तीय हैं, भारत के सीमावर्ती मिजोरम राज्य की ओर भाग रहे हैं। मिजोरम राज्य ने नई दिल्ली की संघीय सरकार को आधिकारिक रूप से सूचित किया है कि लगभग 16,000 म्यांमार शरणार्थी अब राज्य में रह रहे हैं, जो पड़ोसी म्यांमार के चीन राज्य से हैं। भारत आए अधिकांश शरणार्थी मिजोरम में मिजो लोगों के साथ एक जातीय संबंध का साझा करते हैं और ख्रिस्तीय बहुलक राज्य के लोगों के साथ पारिवारिक संबंध रखते हैं। बुजुर्ग भारतीय नन गली के गरीबों को खाना खिलाने के लिए जोखिम उठा रही हैं। तिरासी साल की उम्र में सिस्टर एल्सी वटकेकरा ने सड़कों पर गरीबों को कभी अकेला नहीं छोड़ा, यहाँ तक कि लॉकडाउन के दौरान भी। कैथोलिक नन पश्चिमी भारत के गुजरात राज्य में अपने पड़ोस में रहने वाले मानसिक रूप से बीमार लोगों को भोजन वितरित करने के लिए हर दिन दोपहर में सड़कों पर जाती हैं। सिस्टर एल्सी राजकोट धर्मप्रांत के मीठापुर में स्थित सेंट एन ऑफ प्रोविडेंस कलीसिया की सिस्टर की सदस्य हैं। उनका यह जुनून एक दशक से जारी है। Saint John's National Academy of Health Science ने दो घंटों का वेबिनार आयोजित किया। बेंगलोर के एक प्रतिष्ठित चर्च संस्थान Saint John's National Academy of Health Science ने उड़ीसा के एक डायसेस में 24 मई को दो घंटे का वेबिनार आयोजित किया, जिनमें उन्होंने कोरोना वायरस महामारी के लक्षण तथा उसे कैसे बचा जाए इसके बारे में जानकारी दी। इस वेबिनार में पुरोहितों और ननों ने भाग लिया। संबलपुर के बिशप निरंजन सुलह सिंह ने कहा, मेरा धर्मप्रांत सेंट जॉन्स मेडिकल कॉलेज का आभारी है, जिसने हमें कोरोना वायरस महामारी के कारण वर्तमान संकट से निपटने में मदद की। दक्षिण एशिया में 120 युवकों ने सेल्सियन बनने का लिया संकल्प। महामारी के समय के बावजूद, नियमित कार्यक्रम बंदित होने के बावजूद दक्षिण एशिया क्षेत्र के नौ नोविशिएट इस साल पिछले साल की तुलना में अधिक नोविशिएट अपना पहला व्रत धारण कर रहे हैं। पहले व्रत धारण के लिए पारंपरिक 24 मई की तारीख को शुरू होकर इस साल 24 मई, 31 मई, 30 जून, 15 अगस्त और 8 सितंबर के विभिन्न तिथियों पर 120 युवा अपना पहला व्रत धारण कर रहे हैं। जयपुर स्थित जेजुइट्स ने कोरोना केयर सेंटर की शुरुआत की। सेंट जेवियर्स कॉलेज और स्कूल की एलुमनाई ने 20 बेड का corona care centre, mobile van और ऑनलाइन काउंसलिंग व योगा सेशन की निःशुल्क सेवा सोमवार से शुरू की। चिकित्सा मंत्री रघु शर्मा ने अपने निवास पर मोबाइल वैन को हरी झंडी दिखाकर सेंटर का वर्चुअल उद्घाटन किया। इसी के साथ कलीसियाई समाचार समाप्त हुए। अगली बार फिर मुलाकात होगी नई खबरों के साथ। नमस्कार।